खबर Jabalpur से है, जहां पैंसठ दिन बाद कोविड संक्रमित 77 वर्षीय वृद्धा की मौत हुई है। हालांकि मौत की वजह कोविड की बजाय उससे हुई दूसरी गंभीर मौतों को माना जा रहा है। वृद्धा की रीढ़ की हड्डी, हार्ट, ब्रेन स्ट्रोक, लीवर जैसी गंभीर बीमारियों से पीड़ित थी। कोविड संक्रमण भी जरूर था, लेकिन उसके लक्षण नहीं थे। हार्ट में किसी भी तरह का इन्फेक्शन नहीं था। वहीं जिला प्रशासन की ओर से जारी रिपोर्ट में बताया गया कि 206 सैंपल की रिपोर्ट में एक भी संक्रमित नहीं मिले हैं। वहीं ना ही कोई डिस्चार्ज हुआ है। जिले में पांच एक्टिव केस हैं और सभी घर पर रहकर इलाज करा रहे हैं। उनमें सामान्य लक्षण हैं। दम तोड़ने वाली Jabalpur निवासी 77 वर्षीय वृद्धा को ब्रेन स्ट्रोक के चलते परिजनों ने 18 अप्रैल को शहर के रसल चौक स्थित निजी अस्पताल में भर्ती कराया था। वृद्धा को कोविड के दोनों ही डोज लग चुके थे। सभी अस्पतालों में भर्ती होने वाले मरीजों की कोविड की जांच अनिवार्य रूप से कराई जा रही है और इसी क्रम में वृद्धा की भी जांच कराई गई थी। 21 अप्रैल को उसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी, जिसके बाद MEDICAL COLLEGE के कोविड वार्ड में उसे शिफ्ट कर दिया गया था, जहां डॉक्टर विश्नोई की देखरेख में इलाज चल रहा था। MEDICAL COLLEGE से कोविड प्रभारी रह चुके संजय भारती के मुताबिक वृद्धा को कई गंभीर बीमारी थी। ब्रेन स्ट्रोक के चलते उसे पहले लाइफ सपोर्ट पर रखा गया था। आखिरकार उसे बचाया नहीं जा सका। वृद्धा को कोविड प्रोटोकॉल के तहत अंतिम संस्कार कराया गया है। शहर की एक नर्स का 16 वर्षीय बेटा भी कोविड से संक्रमित हुआ था। सामान्य निमोनिया के लक्षण थे, उसे भर्ती कराया गया था, जहां उसका ब्लड प्रेशर आदि सामान्य निकला। इसके बाद उसके फेफड़ों का एक्सरे कराया गया, जो पूरी तरह से सफेद मिला। उसका ऑक्सीजन लेवल घटकर 70 पर आ गया था। सांस लेने में परेशानी हो रही थी। वहीं डॉक्टरों ने उसे ठीक कर लिया है। किशोर ने कोविड का टीका नहीं लगवाया था। इससे पहले 17 फरवरी को जिले में कोविड से एक मौत हुई थी। तब 5080 सैंपल की जांच में से 50 संक्रमित मिले थे। उस समय जिले में एक्टिव केस 305 थे। अब वहीं पैंसठ दिन बाद 77 वर्षीय वृद्धा की मौत हुई है। ये भी संक्रमित थी। हालांकि उसकी मौत की वजह दूसरी गंभीर बीमारियां बताई जा रही हैं। जिले में अब तक कुल सात सौ संतानवे लोगों की कोविड से मौत हो चुकी है।